What is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है Shivam. Let's have a look at the markets and market में बहुत सारी फड रिलेटेड चीज़ें चल रही हैं या थोड़ा DANGER चल रहा है मार्केट में। सो क्विकली देखेंगे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स जो हम सबके क्रिप्टो को अफेक्ट कर सकता है। उसके बाद देखेंगे KuCoin के बारे में क्या चल रहा है, because KuCoin आप में से बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, KuCoin मैं भी यूज़ करता हूँ एंड यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। एंड इसके बाद एक चीज़ मैं और बोलता हूँ आप लोगों को, अभी जो मार्केट में चल रहा है, चाहे वो KuCoin के बारे में हो, चाहे वो सेल्सियस हो, BlockFi हो, कुछ भी हो, wallets guys, software wallets, hardware wallets are very very important. And मेरे लिए क्या सरप्राइजिंग था, मुझे इतने सारे क्वेश्चंस थे वॉलेट्स के बारे में। मैंने कल वीडियो बनाया एंड ये वीडियो को ढाई हज़ार व्यूज़ है। नॉर्मली पाँच से साढ़े छः हज़ार व्यूज़ होते हैं guys. I am talking about free wallets, यहाँ पे आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वीडियो ज़रूर देखें, इस वीडियो के द्वारा आपका क्रिप्टो सेफ रह सकता है, चाहे हम KuCoin की बात करें, चाहे किसी भी अलग एक्सचेंज की बात करें। So let's look at number one कि यहाँ पे क्या चल रहा है। थ्री एरोज कैपिटल जो है उसने यहाँ Bankruptcy फाइल कर दी है। इसको बोलते हैं चैप्टर फिफ्टीन फाइलिंग, जो फॉरेन कंपनीज के लिए होता है वहाँ पे। तो उन्होंने यहाँ पे Bankruptcy का फाइल किया। आपको पता होगा, एक मैंने कुछ दिन पहले कवर किया था कि एक ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की कोर्ट ने इनको बोला है कि आप लिक्विडेशन कर लो और बंद कर दो। तो इन्होंने ये टेनेओ रिस्ट्रक्चरिंग और ये सब मैंने आपके साथ बात की है, right. Now in the wake of extreme fluctuations ये लोग क्रैश कर गए हैं पूरे के पूरे। और यहाँ पे थ्री एरोज का इंटेंट क्या था कि टू स्टे एक्टिव, बट अब वो नहीं कर पाए हैं ना। ये हो गई एक बात। दूसरा, वॉयेजर डिजिटल जो कि स्टॉक मार्केट में ट्रेड करता है यूएस में, उनके यहाँ पे शेयर जो हैं छब्बीस परसेंट और गिर गए और पचास साठ परसेंट ऑलरेडी गिरे थे। क्यों? यहाँ पे पता लगा है कि वॉयेजर वालों ने जो है डिपॉजिट्स, ट्रेडिंग एंड विड्रॉल्स सब कुछ जो है बंद कर दिया है। यहाँ पे अगर उन्होंने ये सारी चीज़ें बंद कर दी हैं और उन्होंने यहाँ पे क्या बोला है कि इससे हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलेगा ताकि हम एक स्ट्रेटेजिक ऑल्टरनेटिव पता करें। अभी क्या चक्कर पड़ा, ये लोग लूना को एक्सपोज थे, थ्री ए सी को एक्सपोज थे और ऐसा बोला जा रहा है सेल्सियस को भी एक्सपोज थे। सेल्सियस की बात करूं तो एफ टी एक्स वाले का ऐसा बोल रहे हैं कि एफ टी एक्स वालों ने सेल्सियस की जो है बैलेंस शीट देखी और उनको दो बिलियन डॉलर गायब दिखे हैं वहां से। वॉयेजर ने रिसेंटली डिस्क्लोज किया कि इनके पास सिग्निफिकेंट एक्सपोजर था थ्री एरोज कैपिटल का और इनको इन्होंने डिफॉल्ट नोटिस भी यहाँ पे दिया था। तो वॉयेजर ने बताया कि थ्री ए सी ने जो पेमेंट्स देनी थी वो है साढ़े पंद्रह, सवा पंद्रह हज़ार बिटकॉइन की, जो कि ऑलमोस्ट तीन सौ मिलियन डॉलर बन जाता है, और साढ़े तीन सौ million dollar worth of U S D C ये इनको नहीं मिल पाया। तो ऑलमोस्ट छः सौ मिलियन डॉलर यहाँ से नहीं मिल पाया है ना। वॉयेजर ने ये भी है कि इनको एफ टी एक्स के द्वारा जो है दो सौ मिलियन का रिवॉल्विंग क्रेडिट और पंद्रह हज़ार बिटकॉइन मिले थे। और जब ये मिले थे मैंने तब भी बताया था कि शायद हो सकता है ये इनफ ना पड़े, आप वो वीडियो जाके दोबारा देख सकते हैं। तो ये हो गई एक बात। दूसरा, ब्लॉकफाई गाइस, ब्लॉकफाई ने रिसेंटली तीन billion with a B billion dollar valuation पे फंड्स रेज करने का चल रहा था, उसके बाद वो वन बिलियन पे गए। अभी एफ टी एक्स को एक ऑप्शन मिला है कि वो ब्लॉकफाई को ढाई सौ मिलियन डॉलर के लिए खरीद सकें।
इमेजिन तीन बिलियन का वैल्यूएशन है, ढाई सौ मिलियन के लिए वो खरीद सकते हैं। सैम बैंकमैन फ्रीड एंड एफ टी एक्स यहाँ पे एक बड़े शार्क निकल कर आ रहे हैं और अच्छे एसेट्स को अक्वायर करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं इन वेरी वेरी चीप। और बेयर मार्केट्स में जब मैं बार बार बोलता हूँ कि गाइस कंसोलिडेशन होगा, रिसेशन में पावर कंसोलिडेशन होगा, मार्केट शेयर का कंसोलिडेशन होगा, यहाँ पे हमें दिख रहा है। और दूसरा क्या दिख रहा है, बाइनेंस पे लोगों का भरोसा, बाइनेंस भी पावर उठा रहा है, यूजर्स उठा रहा है, ये सबके वेक में, राइट। तो यहाँ पे प्रिंस जो है, जैक प्रिंस जो ब्लॉकफाई के, अ, अ, सीईओ हैं, उन्होंने यहाँ पे बताया कि ये जो पूरे डील का वैल्यू है अप्रॉक्सीमेटली 680 मिलियन डॉलर बनता है with 400 million dollars of other credit, right. तो यहाँ पे 250 मिलियन की जगह टेक्निकली देखो तो आपको ओवरऑल जो एफटीएक्स को टोटल शायद पे करना पड़े वो 600 मिलियन की रेंज में हो, बट 3 बिलियन से 600 मिलियन भी बहुत ज़्यादा कम है, राइट। सो यहाँ पे उन्होंने एक चीज़ और बोली कि as a matter of principle हम लोग बिलीव करते हैं कि क्लाइंट के फंड्स बचे रहें, राइट। बाकी सब चीज़ें बाद में आती हैं, क्लाइंट का फंड बचा रहना चाहिए। But at the same time क्या आप कंफर्टेबल हो अभी किसी भी एक्सचेंज में पैसा रखने के लिए, चाहे वो KuCoin हो, चाहे वो बाइनेंस हो, चाहे कोई भी एक्सचेंज हो? मैं बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि सारा पैसा एक एक्सचेंज में कृपया मत डालें, एंड अभी हमें वो चीज़ें दिख रही हैं। दूसरा, on a positive note, El Salvador ने जो है 80 बिटकॉइन और खरीद ले 19,000 के प्राइस पॉइंट पे। तो उन्होंने, अ, जो लिटरली उन्होंने क्या बोला है यहाँ पे, नाइब बुकेले जो एल साल्वाडोर के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने बोला bitcoin is the future, thanks for selling it cheap. <laughs> तो ये एक मैंने कहा चलो थोड़ा सा आपको होपियम भी दे देते हैं साथ में, है ना। तो ये प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें, मेरा वॉलेट्स वाला वीडियो देख लें। आप में से बहुत सारे लोगों ने बोला भाई मैं हार्डवेयर वॉलेट नहीं खरीद सकता, मेरा पचास हज़ार का तो पोर्टफोलियो है, अब मैं पंद्रह हज़ार का हार्डवेयर वॉलेट खरीदूं, फिर उसमें मैं चार पाँच हज़ार रुपये जो है ट्रांजैक्शन की फ़ी लगाऊं, ये सब इतना दर्द हमसे ना सह पाएगा, राइट। तो फिर मैंने आपको बोला था मैं वॉलेट वाले वीडियोस बना देता हूँ, तो मैं hardware versus software wallet videos भी बनाऊंगा। पर्सनली लेजर, ट्रेजर ये सारे बहुत अच्छे हैं, बट अगर आप फ्री सॉफ्टवेयर वॉलेट्स की बात करो तो एक्सोडस, मेटामास्क, मैंने उस इस वीडियो में डिटेल में हर वॉलेट की बात की है, उसका क्या फ़ायदा है, क्या प्रो है, क्या कॉन है, फ़ी किसकी ज़्यादा लगेगी, किसकी कम लगेगी। तो ये वीडियो ज़रूर चेकआउट करें, कल वाला ये वीडियो है। Moving on to the TA part, in fact TA से पहले KuCoin की तरफ चलते हैं। अभी KuCoin को लेकर ना र्यूमर्स आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने ट्वीट किया एंड ऐसा लग रहा है कि ये ज़बरदस्ती फड फैलाया जा रहा है कि मेरा ना डिपॉजिट, मेरा विड्रॉल नहीं चल रहा, मेरा विड्रॉल नहीं चल रहा। बहुत सारे ऐसे Twitter अकाउंट्स देखने में आए जिन्होंने पहले ज़्यादा कुछ ट्वीट किया नहीं था, तो शायद वहाँ से एक ज़बरदस्ती कंपेटिटर्स के द्वारा या कहीं से फंड क्रिएट करने की कोशिश की गई। But here is the problem, यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे इशू ऐसा है गाइस कि अगर ये क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, चाहे उनके पास फंड्स हों, बट अगर मार्केट में सब लोग बिलीव करने लगे कि KuCoin उनका विड्रॉल बंद कर देगा और वो सब विड्रॉ करने लगे, तो वो असलियत हो जाता है। तो वो सेल्फ फड फिलिंग प्रोफेसी बोल रहे हैं लोग इसको। तो क्या होगा, फड भी असली न्यूज़ की तरह या असली इवेंट बन सकता है अगर सही में लोग मानने लगे, और लोग मान रहे हैं। पर्सनली मैं आपको बताऊं, मैं ये रिस्क नहीं लेना चाहता। I will be better safe than sorry and I will suggest you as well. तो KuCoin से अगर आप निकाल सकते हो थोड़ा बहुत तो निकाल लो, थोड़ा रखना है कोई बात नहीं। जैसे मेरा ट्रेडिंग बॉट वाला जो फंड है, राइट, मेरा वो इन्फिनिटी ग्रिड लगा हुआ है एक, वो चल रहा है, मेरा डीसीए बॉट चल रहा है, मैं आप भी के लिए वो नहीं निकाल रहा हूँ क्योंकि वो मैं थोड़े थोड़े अमाउंट ही रखता हूँ। बट इन केस मुझे लगता है कि और रिस्क है तो मैं उनको भी बंद करके निकाल लूँगा, कोई बात नहीं, right. Do you see? So यहाँ पे बहुत कुछ चल रहा है यहाँ, राइट। आप लोग क्या कुछ ट्वीट कर रहे हैं and it is so strange, so strange कि यहाँ पे ये न्यूज़ अभी आ रही है। But at the same time मैं भी आपको बोल रहा हूँ कि ये KuCoin FUD क्या चल रहा है, कौन सा एक्सचेंज या वॉलेट यूज़ कर रहे हैं, and I will suggest the same guys कि आप कर लो। यहाँ पे ये देखो, it's over an hour USDC ledger में नहीं आ पाया है वगैरह वगैरह वगैरह। ऐसे बहुत सारे लोग बहुत कुछ सारी चीज़ें ट्वीट कर रहे हैं। बट बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि देखो यार, ये देखो यूएसडीसी चल रहा है, इसने चालीस हज़ार यूएसडीसी निकाले, किसी ने कुछ निकाला, किसी ने कुछ निकाला। एंड मैं पर्सनली बोल सकता हूँ, मैंने KuCoin से अभी कुछ फंड्स निकाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब मैं of course this is not me saying कि ये वाले ऑल्ट कॉइन्स खरीद लो, बट मैं आपको बता रहा हूँ, जी आर टी है, चेन लिंक है, सोलाना है, एक्सी है, तो ये सारे आर वर्किंग जस्ट फाइन। मुझे सोलाना में डिले आ रहा है, to be very honest. Solana का मैं वेट कर रहा हूँ, मेरा कब ट्रांजैक्शन प्रोसेस होगा, दस मिनट हो चुके हैं, बट मोस्टली हो जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम यहाँ पे होनी नहीं चाहिए। बट माय पॉइंट इज कि अगर बाय चांस थोड़ा सा भी इशू होता है तो आप लोगों को सेफ रहना है, तो अपना वॉलेट वगैरह का कर लो, ठीक है। फ्री वॉलेट्स मेटामास्क में ही मूव कर लो, और कुछ नहीं तो थोड़ी फी लग जाएगी, कोई बात नहीं अभी के लिए, better than losing all your funds. जैसे मेरे साथ सेल्सियस के केस में हुआ, राइट, मैंने सेल्सियस में से मैक्सिमम तो निकाल लिया था, बट मेरा MATIC वहाँ अटका रह गया क्योंकि मैंने एड्रेस चेंज कर दिया था। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। कल वाला वीडियो जरूर देखें। अभी चलते हैं टीए वाली साइड पे एंड देखते हैं बिटकॉइन का प्राइस मूवमेंट क्या हो रहा है। देखो वीकेंड है, वॉल्यूम ऑलरेडी कम है, हमें थोड़ी और वॉलेटिलिटी यहाँ पे दिख सकती है। करंटली अगर हम देखें तो मेरे जो पर्पल बॉक्स है बिटकॉइन के केस में वो इसी उसी रेंज में अभी के लिए तो बिटकॉइन चल रहा है। बट अब मैंने आपको बताया था हम ई एम एस की तरफ मूव करेंगे क्योंकि ई एम ए हमें थोड़ा ज़्यादा रिलेटिव एक अच्छा एक अच्छा मूवमेंट का आइडिया दे सकते हैं। क्यों दे सकते हैं? क्योंकि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है वो रीसेंट टाइम पीरियड जो होते हैं उनको थोड़ा ज़्यादा भाव देते हैं। नाउ अगर हम यहाँ बात करें, मैं 21 और 55 ईएमए की बात कर रहा हूँ। सो 21 और 55 ईएमए की बात क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये दोनों एक अच्छे स्ट्रॉन्ग 21 फिबोनाची वो सारा एंगल है यहाँ पे। बट यूजुअली ऐसा होता है कि 21 और 55 का जो क्रॉसओवर है उसके बेस पे short term medium term trend भी देखा जा सकता है। तो जब आप नोटिस करो यहाँ पे जो ब्लू वाला है, यहाँ ब्लू वाला 21 है, ग्रीन वाला 55 है। तो जब ये क्रॉस करके उसको ब्लू वाला जो है वो 55 के नीचे है तो हम मतलब डाउन ट्रेंड में हैं, और जब वो उसके ऊपर है मतलब हम अप ट्रेंड में हैं। इसको मैं अगर आपको सिंपल सा एग्जांपल देना चाहूँ तो अप ट्रेंड वाला अगर मैं एक पीरियड निकालूं, ये देखो ब्लू वाला ग्रीन के ऊपर आया, हम अप ट्रेंड में चले गए, क्रॉस करके नीचे आया, हम डाउन ट्रेंड में चले गए। थोड़ा सा लैगिंग इंडिकेटर होता है moving average, I agree, but at the same time it is okay. अभी यहाँ पे इसने ब्लू वाले ने क्रॉस करने की कोशिश की, बट हम रिजेक्ट हुए वहां से, हम डाउन ट्रेंड में ही हैं। करंटली भी देखो तो हम डाउन ट्रेंड में ही हैं, तो यहाँ पे और वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। मैं बार बार वही बोल रहा हूँ, साढ़े सत्रह से वो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं भाई वही वही बात करते हैं एक वीडियो में, तो चलो आज चेंज करते हैं। मैंने ऐसा सुनने में आया, बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं कि शिवम बस बिटकॉइन का ही वही एक ही चार्ट दिखा रहा है। तो let's have a look at Ethereum also. Ethereum के जो लेवल्स आपको देखने हैं, seven fifty three is a danger level I think. यहाँ पे पहुंचने का चांस थोड़ा सा कम है, बट चांस है अभी की मार्केट में। अगर करंट लेवल के हिसाब से आप देखना चाहो इथीरियम में, आई थिंक 920 डॉलर्स, ये 900 से लेके 940 के आसपास का जो रेंज है, that is an interesting range जिस पे आपको नज़र रखना चाहिए। करंटली हम सपोर्ट पे हैं नो डाउट, बट गिवन कि हमारे पास ई एम एज ऊपर हैं, स्पेशली इथीरियम के केस में 21 जस्ट क्रॉस किया है 55 को, plus of course R S I क्या कर रहा है, वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे देख के ही डिसीजन लेना पड़ेगा। But given all of that and given market का सेंटिमेंट, आई थिंक थोड़ा सा नेगेटिव जाने का चांस ज़्यादा है। Looking at then Binance and MATIC, Binance और MATIC को काफ़ी क्वेश्चंस थे, काफ़ी लोगों ने पूछा है। तो बाइनेंस की भी अगर बात करें तो बाइनेंस में आप कौन से लेवल्स देख सकते हो। देखो बाइनेंस मोर और लेस इथीरियम के साथ चल रहा है, बट करंट लेवल अगर सिचुएशन में लेवल्स देखना है, मैं एक्चुअली टाइम पीरियड भी छोटा करके देख लेता हूँ कि अगर और इसके बीच का कुछ है क्या नहीं। सो या so what we are looking at right now is one is about जो है आपका 213 डॉलर का लेवल, ठीक है। दूसरा जो है वो है 205 डॉलर का लेवल। सो 205, 213, अगर हम और थोड़ा यहाँ पे मार्केट पुल बैक लेती है, बिटकॉइन पुल बैक लेता है, तो हम लोगों को यहाँ पे 187 डॉलर के लेवल पे भी जो है ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गई इंपॉर्टेंट चीज़ें। Now moving on to lastly MATIC, और उसके बाद हम वीडियो रैप अप करेंगे। Point four four level, but more than that, क्योंकि ये बहुत ही पास है, आई थिंक डाउन साइड में ही दिखा रहा हूँ, अप साइड में तो आपको पता ही है कि क्या क्या है अपने पास। तो अगर हम अप साइड की बात करें 48 cents is one, but on the down side आप लोगों को 39 सेंट्स के लेवल पे भी ध्यान रखना है, 39 से अप्रॉक्सीमेटली 40 सेंट्स के लेवल पे ध्यान रखना है यहाँ पे। एंड और अगर हम यहाँ पे पुल बैक ज़्यादा लेते हैं तो अनदर लेवल जो पास्ट में सपोर्ट अच्छा एक्ट किया है दैट इज 32 सेंट्स का लेवल एज वेल। अभी के लिए तो यही नज़र आ रहा है एटलीस्ट मुझे, एंड मैं ये ट्रेडिंग सिग्नल नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ लेवल्स का आइडिया दे रहा हूँ। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ आज के वीडियो में शेयर करना चाहता था। वेरी क्विक वीडियो, प्लीज़ ध्यान रखें अपने फंड्स को वॉलेट्स की तरफ ध्यान मूव करें अगर कर सकते हैं तो। दैट्स इट गाइस, होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसमें अगर कुछ सीखने को मिला तो लाइक बटन पर मुक्का जरूर मारे एंड चैनल पे जो है सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Guys, this is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।